नमस्कार, स्वागत है आप सभी का anm 9212 भर्ती में। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर कब तक आ सकता है? तो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आज या कल में आप सभी को देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट वीक से सुप्रीम कोर्ट की समर वैकेशन स्टार्ट हो जाएगी, छुट्टियाँ स्टार्ट हो जाएंगी गर्मी वाली। तो आज या कल में आपको किसी भी समय कोर्ट ऑर्डर देखने को मिल सकता है। ऐसे देखा जाए तो सामान्यतः दो से तीन दिन का समय लगता है कोर्ट ऑर्डर आने में, जहां पर ऑर्डर रिजर्व नहीं होता है, और जहां पर ऑर्डर रिजर्व होता है वहां पर तो ज़्यादा समय लग जाता है। तो आपके मामले में दो या तीन दिन का अधिकतम समय लगना है। आज फ्राइडे है, कल सैटरडे है, उसके बाद संडे आ जाएगा, तो ज़्यादा संभावना या फिर लगभग आप मान के चलें कि आज या कल में आ जाएगा। आज भी आ सकता है या फिर कल तक आप सभी को सुप्रीम कोर्ट का ईडब्ल्यूएस वाले मैटर में ऑर्डर देखने को मिल सकता है, मिल जाएगा। इसमें जो पाँच सीटें होल्ड रखने के लिए माननीय न्यायालय से आदेश है, अभी हालांकि कोर्ट ऑर्डर जब तक आ नहीं जाता है तब तक पूरी तरह से निष्कर्ष पे हम लोग नहीं पहुंच सकते हैं, लेकिन इतना यहाँ पर जो चीज़ें पता चली थी जिसके आधार पर आप सभी जानते हैं कि जितने भी यहाँ पर चयनित बहनें हैं, चाहे वो प्रोविजनल की हो या फिर फ्रेश की हो, चूँकि फ्रेश बहनों की ही नियुक्ति पत्र वितरण होने वाले थे और वो प्रक्रिया रुक गई थी 277 सीटें होल्ड होने से, तो फिलहाल में यहाँ पर किसी भी बहन का नियुक्ति पत्र नहीं रुकेगा जो पहले से चयनित हैं। अब ये जो पाँच सीटें होल्ड हैं, जो पिटिशनर हैं, जो याचिकाकर्ता बहनें हैं, उनके लिए है, लेकिन जो ऑलरेडी जो सीटें नियमानुसार जोड़ करके जो मेरिट लिस्ट जारी की गई है उसमें फ्रेश भी हैं, प्रोविजनल भी हैं। प्रोविजनल में भी जिन बहनों के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो चुके हैं, कुछ बहनों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अभी भी शेष रह गए हैं। जैसे कुछ बहनें ऐसी थी कि जो अपने डॉक्यूमेंट्स में क्या कमी है वो पता करने के लिए नहीं जा पाए, या फिर किसी के डॉक्यूमेंट्स जो जमा किया गया था डीबी के समय उसमें कुछ कमियां रह गई, तो उसमें थोड़ा सा समय लगेगा अभी प्रोविजनल वाले मामले में। और जब सबके डीबी वाली जो प्रक्रिया है वो कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद सबकी फ़ाइल एक साथ ही आपके परिवार कल्याण विभाग को भेजी जाएगी। और आप सभी जानते हैं कि जो 277 का मामला था, ये जो merit list, final merit list जारी की गई थी UPSSSC आयोग के द्वारा 8831 की, ये सीटें यहाँ पर इंक्लूड हुई थी अनरिजर्व में, अनारक्षित में, जो कि ईडब्ल्यूएस की सीटें खाली रह गई थी। और जितने बहनों की ईडब्ल्यूएस के प्रमाण पत्र उस डीवी के समय सही पाए गए थे, तो उन सभी बहनों को नियुक्ति पत्र दिया जाना है, नियुक्ति पत्र बंटना है। जिनके प्रमाण पत्र जिस समय का मांगा गया था या फिर जिस फॉर्मेट का मांगा गया था उस समय का नहीं दे पाए थे जो बहनें, तो उनको ईडब्ल्यूएस में कंसिडर नहीं किया गया था। उसके बाद जितनी सीटें खाली रह गई थी उन सीटों को अनारक्षित में जोड़ दिया गया था, जहां पर मेरिट में आने वाले सभी वर्ग के बहनों का सिलेक्शन हुआ है। तो प्रोविजनल की बहनों में जिनके डॉक्यूमेंट्स सही पाए जाएंगे, जिनके डॉक्यूमेंट्स सही होंगे, डॉक्यूमेंट्स आप सभी के पास होंगे, तो आप लोगों को दिक्कत नहीं होना है।
लेकिन आप सबकी ज्वाइनिंग में थोड़ा सा समय लग सकता है। मतलब यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते हैं कि आपकी ज्वाइनिंग फ्रेश के साथ तो होने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि अभी आपकी फ़ाइल एक बार परिवार कल्याण विभाग को भेजी जाएगी, उसके बाद फिर आगे जिला प्रेफरेंस, जिला आवंटन, तो ये पूरी प्रोसेस होने में थोड़ा सा समय लगेगा। लगभग एक महीना भी लग सकता है, डेढ़ महीना भी लग सकता है, उसके बाद ही आप सबकी ज्वाइनिंग हो पाएगी। लेकिन फ्रेश सात हज़ार एक सौ नवासी बहनों की ज्वाइनिंग इस महीने, देखिए कल हमने बोल तो दिया था कि इस महीने भी हो सकती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर एक बार आए और जो चीज़ें पता चल रही हैं उसके अनुसार आप सभी को इस महीने नियुक्ति पत्र मिलने की उम्मीद कम है। उसमें थोड़ा सा कंडीशनल है, कोर्ट ऑर्डर जो आएगा तो थोड़ा सा कंडीशनल आने की उम्मीद है। किसी का, आप में से किसी का नियुक्ति पत्र नहीं रुकेगा, जो स्टे था वो स्टे हट चुका है और आप सभी बहनों को नियुक्ति पत्र वितरण करने के आदेश से वितरण कर सकते हैं। लेकिन उसमें जो पाँच सीटों को छोड़ करके आगे की प्रक्रिया बढ़ाने का आदेश है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा समय लग सकता है, दो सप्ताह लग जाए, तीन सप्ताह लग जाए। तो इस महीने यानी मई के महीने में नियुक्ति पत्र वितरण का होना लगभग आप ना मान करके चलें, बाकी हो जाए तो बहुत अच्छा है। और सरकार की प्राथमिकता है कि आपकी भर्ती में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह जल्द करवा दिया जाए। कभी-कभी देखिए कुछ कोर्ट वाले प्रकरण होते हैं, आप देखेंगे कि एक समय ऐसा भी था कि जिस समय नियुक्ति पत्र वितरण करवाए जा सकते थे, नहीं करवाया गया। उस समय जब प्रकरण कोर्ट में विचाराधीन होता है, कहीं से भी मामला होता है, तो वहाँ पर भी सरकार हो चाहे आयोग हो, वो यही चाहते हैं कि जो भी मैटर हो पूरी तरह से फाइनल करा लें हम, उसके बाद फिर, ताकि बाद में कोई दिक्कत ना हो, एक बार नियुक्ति पत्र बंटने के बाद फिर कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर बहुत बड़ी बात यह है कि कम से कम माननीय सर्वोच्च न्याय-, सर्वोच्च न्यायालय से मैटर फाइनल हो चुका है। अब उसमें जो भी इंस्ट्रक्शन मिलेगा सुप्रीम कोर्ट से, अब उसमें आगे आयोग सुनवाई कराएंगे या फिर जवाब लगाएंगे, वो बात की बात है। और इसी के साथ आप सभी को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह भी करवाए जा सकेंगे। तो हम सभी को यहाँ पर थोड़ा धैर्य से काम लेना होगा और थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। जैसे ही कोर्ट ऑर्डर आता है उसके बाद माननीय आयोग के सचिव सर से भी जाकर के बात किया जाएगा, विभाग में भी, मुख्यमंत्री जी से भी। अभी आप देखेंगे मुख्यमंत्री जी का आज दोपहर में, अ, आगमन है गोरखपुर ज़िले में और संभवतः दो या तीन दिन के लिए कार्यक्रम उनका है, मतलब जनता दर्शन कार्यक्रम भी लगेगा आगे। तो एक बार कोर्ट ऑर्डर आ जाए तो उसके बाद फिर मुख्यमंत्री जी से भी मिलकर के भी निवेदन कर सकते हैं कि सर नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की डेट जल्दी दे दें आप। तो इस तरह से हम लोग धैर्यपूर्वक आगे भी प्रयास करेंगे ताकि प्रक्रिया जल्दी हो। एक बार कोर्ट ऑर्डर आ जाए तो सारी चीज़ें क्लियर हो सकेंगी। तो जैसे ही सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर आ जाएगा तुरंत उसकी अपडेट आप सभी को दे दी जाएगी। धन्यवाद।